Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे three levels of panchayat. Three levels of panchayat. देखिए, पिछले वीडियो तक हमने Panchayati Raj जो हमारा चैप्टर है इसमें देख लिया कि पंचायत ग्राउंड लेवल पे किस तरह से चलती है, आ, पं, ग्राम पंचायत क्या होती है, ग्राम सभा क्या होती है, ये सारी चीजें मैं आपको बता चुका हूं। अभी देखिए और समझिए मैं क्या कह रहा हूं, Three levels of panchayat. तो पंचायत जो है वो तीन लेवल्स में बटी होती है। तीन लेवल्स में कैसे बटी होती है पंचायत, उसे समझो। तो जैसे मैंने आपको बताया कंट्री है पूरा, ठीक है, कंट्री के अंदर क्या है, कंट्री के अंदर आपका स्टेट है, स्टेट के अंदर आपका डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, स्टेट के अंदर आपका डिस्ट्रिक्ट है। तो अब ये दो लेवल हटा देते हैं अगर हम, ठीक है, और डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करते हैं तो डिस्ट्रिक्ट के अंदर बहुत सारे विलेजेस होते हैं, गांव होते हैं डिस्ट्रिक्ट के अंदर। तो एक पूरे डिस्ट्रिक्ट को एक पंचायत का सिस्टम कहा जाता है। कैसे? तो जो गांव में पंचायत है वो ऊपर उठ के कहां तक, तीन लेवल पे डिस्ट्रिक्ट लेवल तक आती है। अल्टीमेटली जिला परिषद जो होता है तो Panchayati Raj सिस्टम का सबसे बड़ा यूनिट होता है। जैसे हम अगर देखें तो हमारी कंट्री में सबसे बड़ा यूनिट क्या होगा, हमारी कंट्री की बाउंड्री हो गई पूरी, कन्याकुमारी से लगा के कश्मीर तक, ठीक है, गुजरात से लगा के अरुणाचल प्रदेश तक, ये पूरा हमारा कंट्री हो गया। वैसे ही Panchayati Raj सिस्टम की अगर बात करें, जो सेटअप बनाया गया है एडमिनिस्ट्रेशन का, लोकल लेवल पे जो काम चलता है उसका एडमिनिस्ट्रेशन का जो सेटअप बनाया गया है तो वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे उठते हुए जाता है, गांव से डिस्ट्रिक्ट लेवल तक, गांव से डिस्ट्रिक्ट लेवल तक का पूरा वो क्या रहता है, एडमिनिस्ट्रेशन रहता है। तो यहां पे अगर हम समझें तो Panchayati Raj system is a system through which people participate in their own government. Panchayati Raj system एक ऐसा सिस्टम है जिसके थ्रू लोग जो है वो अपनी खुद की गवर्नमेंट में पार्टिसिपेट करते हैं। लोग अपनी खुद की गवर्नमेंट में पार्टिसिपेट करते हैं। कैसे? तो लोग अपनी खुद की गवर्नमेंट में पार्टिसिपेट ऐसे करते हैं, देखो क्या होता है, तो यहां पे लोग जिसे वोट दे रहे हैं वो इंसान उन्हीं के बीच में रह रहा है, उन्हीं के बीच में रह रहा है, तो वो देख सकते हैं कि हाँ मैं, मैंने जिसको वोट दिया मेरी गवर्नमेंट ये है, ठीक है। तो उस तरह से लोग बहुत ज्यादा रिलेट कर पाते हैं। यहाँ पे ऐसा कहा जाता है डायरेक्ट गवर्नमेंट का एग्जाम्पल, एकदम डायरेक्ट गवर्नमेंट, गवर्नमेंट और आपका घर बाजू बाजू में, उस तरह से, ठीक है। Panchayati Raj सिस्टम की अगर बात करें तो the first year और लेवल ऑफ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट, ठीक है। अगर आप डेमोक्रेसी की बात करते हो, आप देखते हो कि हमारे जो कंट्री के आ, मतलब कंट्री में हाईएस्ट पॉलिटिकल पोजीशन पे कौन है, प्राइम मिनिस्टर है। तो प्राइम मिनिस्टर जो है वो क्या है, वो सबसे टॉप मोस्ट लेवल पे है। लेकिन अगर हम फर्स्ट लेवल की बात करें, एकदम बेसिक से बात करें, तो Panchayati Raj सिस्टम जो है वो क्या है, it is considered as the first tier और first level of democratic government, जहां से हमारी कंट्री उठना चालू होती है। वो जो जो बोलते हैं ना जीरो है, तो वो जीरो होता है गांव पे, पंचायत में, ठीक है, वो ध्यान रखना है आपको। The panch and gram panchayat are answerable to Gram Sabha. The panch and gram panchayat, तो जो पंच है मतलब जो इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं, वार्ड मेंबर, ठीक है, दी ग्राम पंचायत और जो ग्राम पंचायत होती है तो they are answerable to Gram Sabha. ये लोग किसको आंसरेबल होते हैं, ग्राम सभा को आंसरेबल होते हैं। ग्राम सभा मतलब क्या है, तो जो मीटिंग होती है ना, मैंने आपको बताया था पहले भी क्या, कि पंचायत के जो लोग हैं they are answerable to Gram Sabha. Gram Sabha के लोग पूछ सकते हैं उनसे कि भैया ये काम क्यों नहीं हुआ, पैसा आया था पैसा कहां गया, आप कैसे पैसे का इस्तेमाल कर रहे हो, सारे तरह के सवाल पूछ सकते हैं। ये हो गया। अब देखो क्या है, it is the member of Gram Sabha who elected them, और ग्राम सभा के ही लोग होते हैं जो उन्हें इलेक्ट करते हैं, तो ग्राम सभा के लोग पूछ भी सकते हैं, मतलब जिसने मुझे कुर्सी पे बैठाया वो कुर्सी से हटा भी सकता है, वही चीज है यहाँ पे। अब क्या होता है, the Panchayati Raj system extends to two other level. Panchayati Raj system दो और लेवल पे एक्सटेंड किया जाता है, वो कौन कौन से हैं, block level, district panchayat, block level, district panchayat, gram panchayat, तीन चीजें हो गई। तो तीन लेवल समझो जरा आप। ये है आपका पूरा डिस्ट्रिक्ट, पूरे डिस्ट्रिक्ट में क्या है, आप गांव है, एक गांव, दो गांव, तीन गांव, चार गांव, पांच गांव, छह गांव, सात गांव, आठ गांव, नौ गांव, दस गांव। अब आप बोलोगे सर काउंटिंग हमें भी आती है, चलो ठीक है काउंटिंग आपको आती है, अच्छी बात है, लेकिन समझो इस चीज को ये क्या है। तो अब आपने देख लिया क्या, पूरा डिस्ट्रिक्ट है, बाहर वाली बॉर्डर किसकी होगी, डिस्ट्रिक्ट की, D for Digraj, D for district, ठीक है। तो बाहर वाली लेवल क्या होगी, डिस्ट्रिक्ट के लिए हो गई है। फिर अगर आप देखोगे क्या, तो ये एक ग्राम पंचायत है, ठीक है, ये दो दूसरी ग्राम पंचायत, तो हम ग्राम पंचायत देख रहे हैं, तीसरी ग्राम पंचायत है। अब क्या होता है, ब्लॉक लेवल पे क्या होता है, ब्लॉक लेवल पे कुछ ग्राम पंचायतों को जोड़ दिया जाता है, जैसे ये तीन ग्राम पंचायत को जोड़ दिया, ठीक है, फिर ये चार या पांच ग्राम पंचायत को जोड़ दिया, फिर ये चार ग्राम पंचायत को जोड़ दिया, फिर ये दो ग्राम पंचायत को जोड़ दिया। तो कुछ ग्राम पंचायत मिलके क्या बनती है ब्लॉक लेवल पे, जिन्हें जनपद पंचायत या फिर पंचायत समिति कहा जाता है, ठीक है। तो ये ब्लॉक लेवल पे उठ गए ऊपर, जैसे मैंने कहा ना कि ग्राम पंचायत से डिस्ट्रिक्ट लेवल तक जाएंगे, तो कुछ जो ग्राउंड लेवल पे क्या होती है, मतलब आ, एक पूरे डिस्ट्रिक्ट में से जैसे मान लो एक तहसील हो गया समझ लो, ठीक है, तो एक तहसील को क्या जनपद पंचायत या पंचायत समिति कहा जाता है। तो ये एक ग्रुप बन गया। The panchayat samiti has many gram panchayat under it. और जो पंचायत समिति होती है तो उसके अंदर क्या है, जैसे एक दो तीन, तो यहाँ पे पंचायत समिति में तीन ग्राम पंचायत हो गई, ठीक है। तो ये पंचायत समिति के अंदर कुछ ग्राम पंचायत होती है, या फिर ऐसे देख लो कि कुछ ग्राम पंचायत मिलके एक पंचायत समिति बनती है। तो वैसे डिस्ट्रिक्ट में क्या है, डिस्ट्रिक्ट में तीन चार ग्राम पंचायत बन, पंचायत समिति बन जाएगी, ठीक है। तो ये पूरा डिस्ट्रिक्ट था, डिस्ट्रिक्ट में क्या बनेगा, डिस्ट्रिक्ट में जैसे आप देखोगे सेकंड लेवल जो है, इंटरमीडिएट लेवल जो है, तो वो जनपद पंचायत का होता है। जनपद पंचायत किससे मिलके बनती है, तो एक दो तीन, जैसे हमने क्या देख लिया कि ग्राम पंचायत कहीं तीन कहीं चार कहीं दो, ऐसे ग्राम पंचायत से जनपद पंचायत। और और डिस्ट्रिक्ट में जितनी भी जनपद पंचायत है सारी जनपद पंचायत मिलके क्या बनती है, डिस्ट्रिक्ट पंचायत बनती है, जिसे जिला परिषद भी कहा जाता है, ठीक है, जिसे जिला परिषद भी कहा जाता है, डिस्ट्रिक्ट पंचायत भी कहा जाता है। समझ गए तीनों लेवल। चलो एक बार तीनों लेवल मैं आपको बताता हूं क्या कि ये डिस्ट्रिक्ट है तो डिस्ट्रिक्ट में हम क्या कहेंगे Panchayati Raj सिस्टम को जिला परिषद, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जिला परिषद होगा, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हमने जिला परिषद देख लिया। फिर क्या है, अगर डिस्ट्रिक्ट लेवल से और छोटे पे जाओगे आप तो अलग अलग इंटरमीडिएट लेवल पे आप क्या बना दोगे, आप बना दोगे जनपद पंचायत। तो ये जनपद पंचायत एक दो तीन, मतलब डिस्ट्रिक्ट में जितनी भी है सारी, तो जनपद पंचायत। अब ये जनपद पंचायत के अंदर क्या होता है, अंदर ग्राम पंचायतें होती है, तो कहीं चार है, ठीक है, कहीं तीन है, कहीं क्या है, कहीं दो है, कहीं पे छह भी होगी। तो इस तरह से क्या है कि पॉपुलेशन के हिसाब से सब कुछ तय किया जाता है, ठीक है। तो जनपद पंचायत के नीचे क्या आ जाता है? जनपद पंचायत के नीचे आ जाता है ग्राम पंचायत, ठीक। The panchayat samiti has many gram panchayat under it. और यहां पे अगर देखें तो जिला परिषद actually makes developmental plan for the district level. अब पूरा कोऑर्डिनेशन बना रहे तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो जिला पंचायत होता है वो सारे कोऑर्डिनेशन को चलाता है। डिस्ट्रिक्ट लेवल पर सारी चीजों को जिला परिषद जो है या फिर डिस्ट्रिक्ट पंचायत जो है वो चीजों को संभालता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको तीनों लेवल समझा दिए हैं। I hope किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है, कंफ्यूजन नहीं है, क्लियर हो गया है कि क्या होता है, जो तीनों लेवल जो है वो कैसे काम करते हैं, कैसे चलती है चीजें, क्लियर है। तो this was all about three levels of panchayat. अब देखो क्या है, तो within the guidelines given in the constitution, each state in the country has its own laws with regard to the panchayat. अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक अच्छी चीज क्या है कि Panchayati Raj सिस्टम का एक स्ट्रक्चर बता दिया है कि ऐसा ऐसा स्ट्रक्चर होना चाहिए, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे तीन लेवल होना चाहिए, ठीक है, ग्राम पंचायत या फिर पंचायत समिति ब्लॉक लेवल पे, और ऊपर जिला परिषद यानी डिस्ट्रिक्ट पंचायत। अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने लिबर्टी दे दी है सभी स्टेट्स को, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, ठीक है, कर्नाटका, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, सारे स्टेट्स को क्या दे दी है, अपने हिसाब से लिबर्टी दे दी है कि आप अपने हिसाब से प्रोविजन बना सकते हो, अपने हिसाब से लॉज बना सकते हो रिगार्डिंग Panchayati Raj सिस्टम, मतलब इलेक्शन कैसे होंगे, ठीक है, डायरेक्ट होंगे, इनडायरेक्ट होंगे, तो उसमें थोड़ी सी आजादी दे दी है कुछ कुछ लेवल्स के लिए। तो इस, क्यों दी आजादी ये भी सोच रहे होंगे आप, तो this idea is to provide more and more space for people to participate and raise their voice, ताकि क्या है लोगों को और ज्यादा पार्टिसिपेट करने का मौका मिले। हर स्टेट अपने अपने हिसाब से क्रिएटिव इनोवेटिव आइडिया लेके आएगा और उन आइडियाज के बेसिस पे you will be able to frame better policies and execute them in a way which will suit, cater to the needs of the people. आया ना समझ में? तो ये सारा सब कुछ था हमारा चैप्टर, प्यारा चैप्टर, और इसी के साथ चैप्टर हुआ है अब कंप्लीट। तो मुझे पता है कि आप सभी लोग मुस्कुरा रहे होंगे, चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे, देखो थ्योरी पार्ट पे चैप्टर कंप्लीट हुआ है, क्वेश्चन आंसर रह गए हैं, तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मैं आपको क्वेश्चन आंसर बताने वाला हूं इस चैप्टर के, और जिसी के साथ हमारा चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। और magnet brains पे इसी तरह से आप जो पढ़ रहे हैं ना, तो अपनी पढ़ाई पूरी कंटिन्यू कर सकते हैं। अभी सिक्स्थ में है, seventh, eighth, nine, tenth, eleven, twelfth, अभी बहुत लंबा जाना है। सारी चीजें आप आराम से घर बैठे पढ़ सकते हो, समझ सकते हो, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। आपको करना क्या है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको आ, अपना मोबाइल, लैपटॉप, टैबलेट जो भी है उसमें वीडियो लेक्चर्स लगाना है। ये सारे video lectures free of cost available है, जिसके थ्रू अपना सिलेबस आप घर बैठे कंप्लीट कर सकते हो। क्लियर? नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम एनसीईआरटी सोल्यूशन को पढ़ेंगे। Till then stay connected, keep learning with Magnet Brains. Thank you, thank you very much.